Hello everyone, welcome back to my channel Aapki mini. यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं सुजुकी मोटर्स की तरफ से आई वैकेंसी के बारे में। दोनों तरह की जॉब्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड पर भी है और यहाँ पर फिक्स्ड टर्म वाला जॉब भी है। दोनों का सैलरी अलग है। क्वालिफिकेशन क्या है उसकी बात हम डिटेल में करेंगे, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये बहुत अच्छा मौका है इस जॉब में करने का। और काफ़ी अगर आपको ट्रेनिंग करनी है, मतलब आपको कॉन्ट्रैक्ट वाला जॉब करना है, आप वो भी कर सकते हो। खाली बैठे हो तो आपको एटलीस्ट एक जगह तो लग ही जाना चाहिए, साथ में आप दूसरा ढूंढ सकते हैं ना। और ये मौका भी काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि क्या लोकेशन रहेगी, क्या सैलरी रहेगी और आपका क्या क्वालिफिकेशन मांगा है, कैसे आपको अप्लाई करना है। आगे बढ़ते हैं वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि ये जो डेली जॉब अपडेट्स हम आपके लिए लेकर आते हैं इनको आप मिस ना करें। साथ ही साथ आप हमारा whatsapp Channel भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। व्हाट्सएप पर हम टाइमली अपडेट देते रहते हैं। आपको सबसे ऊपर सबसे पहले हमने वेबसाइट भी दे दी है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट, आप यहाँ पर जाकर भी इनका चेक कर सकते हो कि ये जॉब फेक तो नहीं है। तो ये जो सारी चीज़ें होती हैं जिससे कि आपको हम पर ट्रस्ट हो, ठीक है। पोजीशन है अप्रेंटिसशिप की एंड फुल टर्म कॉन्ट्रैक्ट वाली, दोनों तरह का जॉब है। जॉब लोकेशन आपका गुजरात रहेगा। Hundred percent free of cost ये जॉब है, कोई भी चार्जेस नहीं है, किसी भी तरह के कोई चार्जेस नहीं है और आपसे कोई पैसे मांगेगा भी नहीं। सैलरी से पहले हम क्वालिफिकेशन पर आते हैं। अगर आप आईटीआई पास हैं तभी आप इसको कर सकते हैं। इनका एक ही कंडीशन है कि आईटीआई पास, पास आउट वाले ही इस जॉब में जा सकते हैं। अगर आप अदर अगर आपने ग्रेजुएट हैं, आप आईटीआई नहीं है आपके पास, ट्वेल्थ पास हैं, ग्रेजुएट हैं, तो कुछ और भी जॉब्स हैं जो हमारे चैनल पर हैं, आप उनमें जाकर देख सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। फोर्टी परसेंट आपके मार्क्स टेंथ में होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपके आईटीआई में होना चाहिए। फोर्टी मार्क्स परसेंट टेंथ में तो बहुत ईजिली आ जाते हैं। तो ये क्राइटेरिया है इनका, यही लोग अप्लाई कर पाएंगे या आगे जा पाएंगे। ईयर ऑफ पास आउट, या आपने आईटीआई किया हो इन ईयर्स में से, या तो दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, ये ईयर इनमें से कोई एक होना चाहिए पास आउट ईयर। सैलरी की बात करें तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट वाला जॉब करते हो, अप्रेंटिसशिप करते हो, तो आपका सीटीसी होगा चौदह हज़ार सात सौ रुपये। अगर आप फुल टर्म कॉन्ट्रैक्ट वाला जॉब करते हो, फिक्स्ड टर्म वाला जॉब करते हो, तो आपका सीटीसी रहेगा इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ। ठीक है, ये सीटीसी है, थोड़ा बहुत कटता है इसमें से और फिर आपको मिलता है, ये याद रखिएगा।
इसके अलावा ट्रेड्स कौन कौन से हैं, ऑलमोस्ट सारे ही ट्रेड यहाँ पर इन्होंने लिखे हैं। जैसे कि अगर आपने आईटीआई फिटर से किया है, turner, welder, machinist, electrician, diesel mechanic, tractor mechanic, motor mechanic, painter etcetera, अगर किसी भी ट्रेड से आप हैं तो आप यहाँ पर जा सकते हैं। एज लिमिट 18 से 26 साल होना चाहिए। सिर्फ मेल कैंडिडेट्स के लिए ये जॉब है। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेकर जाना है, अपना एक अपडेटेड रेज्यूम लेकर जाना है। ध्यान रहे आपका रेज्यूम अपडेटेड भी हो, साथ में उसमें कोई छोटी छोटी मिस्टेक्स ना हो। टेंथ की मार्कशीट लेकर जाइएगा, original plus xerox. ITI marksheet लेकर जानी है, ओरिजिनल प्लस ज़ेरॉक्स। आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट भी होगा, उसको भी ले जाइएगा। Aadhaar card, PAN card, original xerox दोनों ले जाने हैं। पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ले जानी है। सिलेक्शन प्रोसेस में एक सिंपल सा टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा, जैसे नॉर्मली कैंपस ड्राइव में होता है, पर ये मौका अच्छा है। कैंपस इंटरव्यू है ये, उसकी डिटेल्स आपको दे रखी है। चार मार्च को होने वाला है ये, जहाँ पर एड्रेस क्या होगा, रजत लैब, एक सेकेंड, हाँ तो ये एड्रेस आपको दे रखा है, ये यहाँ पर है वाराणसी में, डिस्ट्रिक्ट है वाराणसी में। यहाँ पर ये आईटीआई है, रजत लैब प्राइवेट आईटीआई। पूरा एड्रेस आपको दे रखा है, आप इसको कॉपी पेस्ट करेंगे गूगल पे तो आपके पास गूगल मैप आ जाएगा और आप आराम से इसमें यहाँ पर जा सकते हैं। नाइन थर्टी सुबह साढ़े नौ बजे यहाँ पर पहुँचना है। डेट है चार मार्च को, fourth of March nine thirty. तो ये सारा डिटेल है सुज़ुकी मोटर्स की का। मौका बहुत अच्छा है, अगर आप इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हो तो आप ज़रूर अप्लाई कर देना, वरना आपको रिग्रेट होगा कि मैंने क्यों छोड़ दी है। अगर आप किसी और फील्ड में जॉब देख रहे हो या किसी पर्टिकुलर लोकेशन में जॉब देख रहे हो, अभी तक हमने आपने अगर हमको नहीं बताया है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा कि आप किस तरीके का जॉब ढूंढ रहे हैं, किस फील्ड में जॉब ढूंढ रहे हैं, किस लोकेशन में जॉब ढूंढ रहे हो। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके लोकेशन, आपके फील्ड में जॉब लाने की। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट न्यू भर्ती में। तब तक के लिए take care, good bye and thank you for watching.